Hello students, welcome to English Online. तो आज हम डिस्कस करेंगे नाइन्थ क्लास की बुक beehive के फर्स्ट चैप्टर को, जिसका टाइटल है the fun they had, written by Isaac Asimov. तो ये जो स्टोरी है ये फ्यूचर में सेट है। फ्यूचर में क्या होगा, उस समय बुक्स और स्कूल नहीं होते होंगे, तब जो स्टूडेंट हैं वो कैसे स्टडी करेंगे, ये शायद डायग्राम हमें थोड़ा सा आइडिया देता है। उस समय जो स्टूडेंट्स हैं वो कंप्यूटर से स्टडी करेंगे, वर्चुअल क्लासरूम होंगे, रोबोटिक टीचर होंगे, मतलब एक मशीन उनको पढ़ाया करेगी, और जो टेक्स्ट होगा, जो लिखा हुआ होगा, वो मूव करता हुआ होगा, जैसे कि हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर देखते हैं। तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू को लेते हुए ये स्टोरी लिखी गई है। तो अब हम इस स्टोरी को पढ़ते हैं। Margie even wrote about it that night in her diary. Margie ने उस रात अपनी डायरी में लिखा। On the page headed 17 May 2157 she wrote, today Tommy found a real book. उसने एक पेज पर लिखा और उसके ऊपर डेट क्या थी, 17 मई 2157, मतलब ये फ्यूचर की बात है। फ्यूचर में ऐसा हुआ। और उसने अपनी डायरी में क्या लिखा कि आज टॉमी को एक रियल बुक मिली। रियल बुक यहाँ पर किसको कहा गया है, वो बुक जो आज हम पढ़ते हैं, जो बुक्स जिसके अंदर पेजेस वगैरह होते हैं, आज हम पढ़ते हैं, उस बुक की बात की गई है। It was a very old book, ये बहुत ही पुरानी बुक थी। Margie's grandfather once said that when he was a little boy, Margie के ग्रैंडफादर ने एक बार कहा था जब वो छोटे थे, his grandfather, उनके ग्रैंडफादर ने उन्हें बताया था that there was a time when all stories were printed on paper, कि कभी ऐसा भी टाइम था जब सारी स्टोरीज पेपर पर प्रिंट की जाती थी। दे टर्न द पेजेस, वो पेजेस को टर्न करते थे, which were yellow and crinkly, और वो पेजेस कैसे होते थे, येलो होते थे और क्रिंकली होते थे। क्रिंकली मीन्स जिसमें फोल्ड्स या फिर लाइनें हों। And it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen. और ये बहुत ही फनी होता था उन वर्ड्स को पढ़ना जो एक ही जगह पर स्टिल रहते थे, अपनी जगह से मूव नहीं करते थे, उस तरीके से जैसा कि स्क्रीन पर मूव करते हैं, जैसा कि कंप्यूटर स्क्रीन पर मूव करते हैं, वो वर्ड मूव नहीं करते थे क्योंकि वो बुक्स में प्रिंटेड होते थे। And then when they turn back to the pages before, it had the same words on it that it had had when they read it the first time. और जब वो वापस पन्नों को पलटते थे उन पेजेस पर जो फर्स्ट टाइम पढ़े होते थे, वही वर्ड्स उनके ऊपर होते थे।
जी सेड टॉमी, टॉमी ने हैरान होकर कहा, सरप्राइज होकर कहा, जी what a waste, कितना टाइम का वेस्ट था, कितना टाइम वेस्ट करते थे।
When you are through with the book you just throw it away. जब तुम बुक पूरी पढ़ लोगे तो तुम उस बुक को फेंक दोगे। I guess, मुझे तो ऐसा ही लगता है। Our television screen must have had a million books on it and it is good for plenty more. हमारी जो टीवी स्क्रीन है उसके ऊपर तो मिलियंस बुक्स हैं, काफी सारी बुक्स हैं और इसमें इतनी जगह है कि और भी ज्यादा बुक्स आ सकती हैं। I wouldn't throw it away, मैं तो इसे नहीं फेंकूंगा। तो मार्गी ने कहा, same with mine said Margie. She was 11, वो 11 ईयर ओल्ड थी and had not seen as many telebooks as Tommy had, और उसने उतनी टेलीबुक्स नहीं देखी थी जितना कि टॉमी ने देखी थी। He was 13, क्योंकि जो टॉमी था उसकी एज क्या थी, 13, वो 13 ईयर ओल्ड था। She said, उसने आगे से कहा, मार्गी ने कहा, where did you find it, तुम्हें ये बुक कहाँ से मिली? इन माई हाउस, मेरे घर में। He pointed without looking, उसने इशारा किया बिना देखते हुए, because he was busy reading, क्योंकि वो बिजी था पढ़ने में। इन द एटिक, उसने कहा मुझे ये बुक एटिक में मिली। व्हाट्स इट अबाउट, ये बुक किस बारे में है? स्कूल, स्कूल के बारे में है। मार्गी वाज स्कॉर्नफुल, मार्गी ने नफरत से कहा, school, what is there to write about school, school के बारे में लिखने के लिए क्या है? I hate school, मुझे तो स्कूल से नफरत है। वो कहती है मुझे तो स्कूल से नफरत है। अब उसे क्यों नफरत थी? Margie always hated school, Margie हमेशा से स्कूल से नफरत करती थी। But now she hated it more than ever, लेकिन अब तो वो नफरत करती थी पहले से भी ज़्यादा। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. जो मैकेनिकल टीचर था, जो रोबोटिक टीचर था, जो मार्गी को पढ़ाया करता था, वो उसे टेस्ट के बाद टेस्ट देते जा रहा था ज्योग्राफी में, और जो मार्गी थी वो बहुत ही बुरा कर रही थी, वर्स कर रही थी अपने टेस्ट में। उसकी माँ ने अपने सिर को हिलाया दुख से और किसको बुलाया? काउंटी इंस्पेक्टर को। वो जो काउंटी इंस्पेक्टर था वो आ गया। He was a round little man with a red face and a whole box of tools with dials and wires. वो एक राउंड सा लिटिल सा मैन था, उसका रेड फेस था और उसके पास पूरा बॉक्स था टूल्स का, औजारों का, जिसके अंदर डायल्स थे और वायर्स थी, मतलब कुछ तारे वगैरह थी। He smiled at Margie and gave her an apple. वो मार्गी को देखकर उसने स्माइल किया और मार्गी को एक एप्पल दिया। Then took the teacher apart, फिर वो टीचर को वहां से ले गया। Margie had hoped he wouldn't know how to put it together again. Margie ने ये उम्मीद की थी कि इस काउंटी इंस्पेक्टर को नहीं पता होगा कि इसे असेंबल कैसे करना है, इसे ठीक कैसे करना है दोबारा। बट ही न्यू, लेकिन उसे पता था। How all right. And after an hour or so और एक घंटे बाद देयर इट वाज अगेन, वो आ गया दोबारा, लार्ज, ब्लैक और अगली। वो जो टीचर था, रोबोटिक टीचर था, वो बड़ा था, ब्लैक कलर का था और दिखने में क्या था, अगली, भद्दा था। With a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. तो उस टीचर पर एक क्या सेट थी, एक बड़ी सी स्क्रीन सेट थी जिसके ऊपर लेसन जो थे वो दिखाए जाते थे और जो क्वेश्चंस थे वो पूछे जाते थे। That was not so bad, वो इतना बुरा नहीं था। The part Maggie hated, teacher का वो हिस्सा जिससे जो मार्गी थी hated most was the slot where she had to put homework and test paper. Margie को उस चीज़ से बहुत नफरत थी क्योंकि टीचर के अंदर एक स्लॉट बना हुआ था। स्लॉट हम किसे कहते हैं, जैसे हम एटीएम की मशीन पर जाते हैं जहाँ से करेंसी निकलती है, वो एक स्लॉट होता है। तो उस स्लॉट से उसको बड़ी नफरत थी मार्गी को, क्योंकि यहाँ पर उसको अपना होमवर्क डालना पड़ता था और टेस्ट पेपर डालने पड़ते थे। She always had to write them out in a punch code, और उसे अपना होमवर्क और टेस्ट पेपर पंच कोड में करने पड़ते थे। They made her learn when she was six year old, और उसने पंच कोड उसे कब सिखाए गए थे, जब वो छः साल की थी, सिक्स ईयर ओल्ड थी। And the mechanical teacher calculated the marks in no time, और जो मैकेनिकल टीचर था वो कैलकुलेट कर देता था मार्क्स को, जितने भी उसके मार्क्स टेस्ट में आते थे बिना कोई वो टाइम लगाए कैलकुलेट कर देता था। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. जो इंस्पेक्टर था वो मुस्कुराया था जब उसने अपना काम फिनिश कर लिया और उसने थपथपाया मार्गी के हेड को, मार्गी के सिर पर थपथपाया। He said to her mother, और उसने उसकी माँ से क्या कहा, मदर से क्या कहा, it is not the little girl's fault, ये लिटिल गर्ल की गलती नहीं है, मतलब ये मार्गी की गलती नहीं है। Mrs Jones, I think the geography sector was geared a little too quick. मुझे ऐसा लगता है जो ज्योग्राफी सेक्टर था वो गियर्ड हो रखा था लिटिल टू क्विक, वो थोड़ा ज़्यादा ही क्विकली काम कर रहा था, ज़्यादा ही तेज काम कर रहा था। जो कौन सा सेक्टर था, ज्योग्राफी सेक्टर था। दोज थिंग्स हैपन समटाइम, ऐसी चीज़ें कभी कभार होती हैं। I have slowed it up to an average ten year level, मैंने उसको स्लो कर दिया है एवरेज टेन ईयर लेवल पर। Actually the overall pattern of her progress is quite satisfactory. अगर एक्चुअली में देखा जाए तो मार्गी का जो ओवरऑल प्रोग्रेस का पैटर्न है वो सेटिस्फैक्ट्री है, वो बिल्कुल ठीक है, वो अपनी स्टडी में बिल्कुल अच्छा कर रही है। And he patted Margie's head again, और उसने मार्गी के हेड को दोबारा थपथपाया। मार्गी वॉज डिसअपॉइंटेड, मार्गी थोड़ी डिसअपॉइंटेड थी, वो थोड़ी निराश थी। और वो निराश किस लिए थी? She had been hoping they would take the teacher away टुगेदर। उससे ये उम्मीद थी कि वह टीचर को यहाँ से ले जाएंगे। They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month. एक बार वे टॉमी के टीचर को एक मंथ के लिए ले गए थे। Because the history sector had blanked out, क्योंकि जो हिस्ट्री सेक्टर था वो बिल्कुल ब्लैंक हो गया था, पूरी तरीके से कंप्लीटली वो क्या हो गया था, ब्लैंक हो गया था। तो इसलिए वो थोड़ी डिसअपॉइंटेड थी कि जो मेरा टीचर है वो तो बहुत ही जल्दी ठीक कर दिया गया और जो टॉमी का टीचर था उसको ठीक करने में एक महीना लगा था। तो आगे क्या होता है, so she said to Tommy, उसने टॉमी से कहा, why would anyone write about school, कोई भी स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा। Tommy looked at her with very superior eyes, Tommy ने उसको देखा बड़े ही सुपीरियर आइज से। Because it is not our kind of school, क्योंकि ये हमारे तरीके का स्कूल नहीं है stupid. This is the old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago. ये एक पुराने तरीके का स्कूल था जो कई सौ कई सौ साल पहले हुआ करते थे। ही एडेड लॉफ्टिली, उसने ये ऐड किया बड़े ही सुपीरियर वे में, अपने आप को सुपीरियर दिखाते हुए उसने ये बात कही। प्रोनाउंसिंग द वर्ड केयरफुली, और उसने केयरफुली वर्ड को प्रोनाउंस किया सेंचुरीज एगो, कई सौ साल पहले। मार्गी वाज हर्ट, मार्गी को थोड़ी सी ठेस लगी, थोड़ा सा वो हर्ट हुई। Well I don't know what kind of school they had all that time ago, मुझे नहीं पता किस तरीके के स्कूल थे उनके पास इतना टाइम पहले। She read the book over his shoulder for a while then said anyway they had a teacher. उसने थोड़ा सा ऊपर होकर वो बुक पढ़ी जरा सी देर के लिए, फिर बोली anyway they had a teacher, क्या उनके पास कोई टीचर भी होता था? Sure they had a teacher but it was not a regular teacher, it was a man. तो टॉमी ने कहा हाँ उनके पास टीचर होता था लेकिन कोई रेगुलर टीचर नहीं होता था, it was a man. A man? How could a man be a teacher? एक मैन कैसे टीचर हो सकता है? मार्गी ने कहा। Well he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them questions. हाँ वो बताता था बॉयज एंड गर्ल्स को, सिखाता था चीज़ों को और उन्हें होमवर्क देता था और उनसे क्वेश्चन भी पूछा करता था। A man isn't smart enough, कोई आदमी इतना स्मार्ट नहीं होता। श्योर ही इज, हाँ होता है, टॉमी ने कहा। My father knows as much as my teacher, मेरे फादर को भी उतनी नॉलेज है जितनी मेरे टीचर को। He knows almost as much, मेरे फादर को उतनी ही नॉलेज है। आई बेचा, मतलब आई बेट, मैं शर्त लगाता हूँ। Margie wasn't prepare to dispute that, Margie तैयार नहीं थी उस बात को डिस्प्यूट करने के लिए, उस बात से डिसएग्री होने के लिए, डिस्प्यूट मतलब डिसएग्री होने के लिए मार्गी प्रिपेयर नहीं थी। She said, और उसने कहा, I wouldn't want a strange man in my house to teach me, मुझे तो ये अच्छा नहीं लगेगा कि कोई एक स्ट्रेंज मैन आए मेरे घर में मुझे पढ़ाने के लिए। Tommy screamed with laughter, Tommy चिल्लाने लगा हंसी के साथ। You don't know much Margie, तुम्हें कुछ नहीं पता मार्गी।
The teachers didn't live in the house, जो टीचर्स थे वो घर में नहीं रहते थे। They had a special building and all the kids went there. उनकी एक स्पेशल बिल्डिंग होती थी और सारे बच्चे वहीं जाते थे, मतलब स्कूल में जाया करते थे। And all the kids learn the same thing, और सारे बच्चे सेम चीज को सीखा करते थे। Sure if they were the same age, हाँ अगर वो सेम एज के होते थे तो सेम चीजें सीखा करते थे। तो आगे से मार्गी कहती है, but my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently. तो मार्गी ने कहा कि मेरी मदर तो कहती है कि टीचर को एडजस्ट करना पड़ता है, हर बॉय और गर्ल के माइंड के हिसाब से फिट होने के लिए उनको एडजस्ट करना पड़ता है और जो हर बच्चा है उसको अलग तरीके से पढ़ाया जाना पड़ता है। तो टॉमी ने कहा, just the same they didn't do it that way then, उस समय वो ऐसा सेम वे में नहीं किया करते थे। If you don't like it you don't have to read the book, अगर तुम पसंद नहीं करती तो तुम्हें ये बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो मार्गी ने कहा, I didn't say I didn't like it, मैंने ये तो नहीं कहा कि मैं इस बुक को पसंद नहीं करती। मार्गी सेड क्विकली, मार्गी ने फटाफट कहा, she wanted to read about those funny schools. Margie पढ़ना चाहती थी उन स्कूल्स के बारे में जो काफ़ी सौ साल पहले हुआ करते थे। They were not even half finished when Margie's mother called, Margie school. अभी उन्होंने अपनी बात को आधा भी फिनिश नहीं किया था जब मार्गी की मदर ने बुलाया, मार्गी स्कूल, मतलब स्कूल का टाइम हो गया है। मार्गी लुक्ड अप, मार्गी ने ऊपर देखा और कहा, नॉट येट मामा, अभी नहीं मामा। Now said Mrs Jones, Mrs Jones मतलब मार्गी की मदर ने कहा अभी। And it is probably time for Tommy too, और शायद टॉमी का भी टाइम हो गया है। Margie said to Tommy, can I read the book some more with you after school? क्या मैं इस बुक को पढ़ सकती हूँ कुछ और ज़्यादा स्कूल के बाद? तो आगे से टॉमी ने कहा, मे बी, शायद। He said नॉनचलेंटली, उसने ये कहा बिना कोई इंटरेस्ट दिखाते हुए। नॉनचलेंटली का मीनिंग होता है बिना कोई इंटरेस्ट दिखाते हुए, बिना किसी जोश से। He walked away whistling, और वो वहां से चला गया सीटी मारता हुआ। The dusty old book tucked beneath his arm, और जो पुरानी सी ओल्ड बुक थी उसको दबाकर अपने बाजू के नीचे वो चला गया। Margie went into the school room, और जो मार्गी थी वो स्कूल रूम में चली गई। और उसका स्कूल रूम कहाँ था? It was right next to her bedroom. ये बिल्कुल किसके साथ का रूम था? उसके बेडरूम के साथ का। And the mechanical teacher was on and waiting for her, और जो मैकेनिकल टीचर था वो ऑन था, मतलब वो मशीन ऑन थी और उसका इंतजार कर रहा था। It was always on at the same time every day except Saturday and Sunday. रोज ऐसा ही होता था, वो ऑन हो जाता था सेम टाइम पर हर दिन, सैटरडे और संडे को छोड़कर।
Because her mother said little girls learn better if they learn at regular hours, क्योंकि उसकी माँ कहती थी कि जो छोटी लड़कियाँ होती हैं वो ज़्यादा अच्छा सीखती हैं अगर वो रेगुलर आवर्स पर एक ही टाइम पर रोज सीखें तो। The screen was lit up, जो स्क्रीन थी उस टीचर के ऊपर वो लिट अप हो गई, मतलब वो ऑन हो गई। एंड it said, और उसने क्या कहा, today's arithmetic lesson is on the addition of proper fraction. आज का जो लेसन होगा अर्थमेटिक का होगा और किसके ऊपर होगा, एडिशन ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शंस के ऊपर। Please insert yesterday's homework in the proper slot. Please insert करो कल का जो होमवर्क था प्रॉपर स्लॉट में रख दो, डाल दो। Margie did so, Margie did so with a sigh. Margie ने ऐसा किया एक गहरी सांस लेकर। She was thinking about the old schools they had when her grandfather's grandfather was a little boy. उस समय वो सोच रही थी उन पुराने स्कूल्स के बारे में जैसे कि हुआ करते थे जब उसके ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर एक लिटिल बॉय थे। All the kids were the whole neighbourhood came. जितने भी बच्चे थे पड़ोस से वो सारे आते थे स्कूल में। Laughing and shouting in the school yard, हंसते हुए चिल्लाते हुए स्कूल के आंगन में। Sitting together in the school room, इकट्ठे बैठते थे एक ही स्कूल रूम में। Going home together at the end of the day, और घर भी इकट्ठे जाते थे जब स्कूल ऑफ हो जाता था, स्कूल की छुट्टी हो जाती थी at the end of the day. They learn the same things, और वो सेम चीज़ें सीखते थे। So they could help one another with the homework and talk about it. वो एक दूसरे की हेल्प भी कर सकते थे होमवर्क करने में और बातें भी कर सकते थे एक दूसरे से। And the teachers were people, और जो टीचर्स थे वो पीपल थे। The mechanical teacher was flashing on the screen, जो मैकेनिकल टीचर था उस समय फ्लैश करने लगा स्क्रीन पर। When we add fraction half and, मतलब ऐसा उसे पढ़ाने लग गया। Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. लेकिन मार्गी उस समय सोच रही थी कि जो बच्चे थे उनको कितना पसंद आता होगा स्कूल पुराने दिनों में। She was thinking about the fun they had. उस समय वो सोच रही थी कि उनके लिए कितना फन होता होगा जब वो स्कूल में पढ़ा करते होंगे। तो यहाँ पर ये लेसन एंड होता है। जैसा कि आपको स्टोरी पढ़कर ये पता लग ही गया होगा कि ये फ्यूचर में सेट है और फ्यूचर में जब बुक्स नहीं होंगी, स्कूल नहीं होंगे, तो लोगों की क्या थिंकिंग होगी आज के स्कूल्स के बारे में और आज की बुक्स के बारे में। और वो लोग सोचेंगे कि पुराने टाइम पर जो लोग स्कूल जाते थे, ओल्ड टाइम में जो स्कूल जाते थे, उन्हें कितना फन मिलता होगा। I hope आपको ये स्टोरी अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक के बटन को भी क्लिक करें। Thank you.